हमारे बेजुबान दोस्तों डॉक्स कोड्स के सदस्यों ने भी अध्भुत क्षंता का प्रदर्शन किया है। आप सभी पर देश को बहुत गर्व है। साथियों हमारी संस्कृति ने हमें वसुधय कुटमकम की सीख दी है। और ये मंत्र जिस स्लोक से निकले हैं वो बहुत ही प्रेरख है। अयम निजह परोवेति गाना लगुचेतसां। उदार चरितानाम तुवसुधय कुटमकम। अर्थात बड़े रदे वाले लोग अपने पराये की गणना नहीं करते हैं। उदार चरित्रवानों के लिए पूरी पृत्वी ही अपना परिवार होती है। यानि वो जीव मात्र को अपना मान कर उनकी सेवा करते हैं। साथियों तुर्किये हो या फिर्या हो। पूरी टीम ने इनी भारतिय समस्कारों का एक प्रकार से प्रगटी करन किया है। हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं। ऐसे में परिवार के किसी भी सदसे पर अगर कोई संकट आएगी। तो भारत का धर्म है। भारत का करतव्य है। उसकी मदद के लिए तेजी से आगे बढ़ना। देश कोई भी हो। अगर बात मानवता की है। मानिविय संबेदना की है। तो भारत मानव हित को ही सर्वों पर ही रखता है। साथियों प्राकृतिक आपदा के समये। इस बात का बहुत महत्व होता है। कि सहायता कितनी तेजी से पहुँचाई गई। जैसे एक्सेडेंट की सबन गोल्डन अवर कहते हैं। इनका भी एक गोल्डन टाइम होता है। सहायता करने वाले टीम कितनी तेजी से पहुँची। तूर्किये में भूकम के बाद आप सभी जितनी जल्दी वहां पहुँचें। इसने पूरे विश्व का ध्यान आपकी और खीचा है। यह आपकी प्रिपेड्नेस को दिखाता है। आपकी ट्रेनिंग की कुशलता को दिखाता है। पूरे दस दिनों तक जिस प्रकार आपने पुरी निश्ट्रा से वहां हर चुनोती का सामना करते हुए काम किया। वह बाग कई प्रेना दायक है। हम सभी ने वह तस्विरे देखी है। जब एक मां आपका माथा चुमकर के आशिरवात दे रही है। जब मलबे के नीचे दभी मासुम जिंदगी आपके प्रयास हो से फिल खिल खिला उठी। मलबे के बीच एक तरह से आप भी वहां मौत से मुकामला कर रहे थे। लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि वहां से आने वाली हर तस्वीर के साथ पुरा देश घर्व से भर रहा था। वहां गई भारतिय टीम ने प्रोफेशनलिजम के साथ साथ मानविय समभादनाओं का भी जो समावेश किया है वो अतुन्य है। ये तब और भी बहुत काम आता है जब व्यक्ति ट्रॉमा से गुजर रहा होता है जो कोई अपना सब कुछ घावा कर होश में आने की कोशिश कर रहा होता है। ऐसी परिस्तित्यों में सेना के होस्पिटल और उसके हमारे कर्मियों ने जिस सम्भेदना से काम किया वो भी बहुत ही प्रस्वंस्रिया है। साथियों 2001 मेन जब गुजरात में भूकम पाया था और उसे पिछली शतादी का बहुत बड़ा भूकम माना जाता था। यह तो उससे भी कई गुणा बड़ा है। जब गुजरात का भूकम पाया तो बहुत लंबे समय तक महां एक वालिंटेर के रुप में बचाओ कारियों में जब जुड़ा था। मलवा हटाने में जो दिक्कते आती है। मलवे में लोकों को खोजना कितना मुश्किल होता है। खाने पिने की दिक्कत कितनी होती है। दवाईों से लेकर अस्पताल की जुग जरूरत होती है। और मैंने तो देखा था बूज पोरा अस्पताल ही वस्त हो गया था। याने पूरी विवस्ता ही तबाह हो चुकी थी। और उसका मुझे फर्स्टान एक्स्पियंस रहा है वैसे ही जब 1979 में गुजरात में ही मोर्भी में मच्छू ड्रेम जो बांद तूटा पूरा गाउं पानी से तबाह हो गया पूरा शहर मोर्भी तबाई मच्छी थी सैक्णों रोग मारे गए एक वल इंट्रेर के रुट में तब भी में वहां महिनों तक रहकर करके ग्राउंड पर काम करता था मैं आज अपने उन अनुभावों को याद करते हुए कल परा कर सकता हूं कि आपकी मेहनत कितनी जबर्दस्त होगी आपका जजबा आपकी भावनाएं मैं भली भाते फील कर सकता हूं कि अब काम वहां करते थे मैं मैं हानुभा करता था कैसे करते होंगे और इसलिए आज तो मोका है कि मैं आपको सेल्यूट करूँ और मैं आपको सेल्यूट करता हूं कि साथियों जो कोई जब कोई अपनी मदद खुद कर सकता है तो आप उसे सेल्फ सफिजन कह सकते हैं लेकिन जब कोई दूसरों की मदद करने में सक्षम होता है तो सिल्फ लेस होता है ये बात व्यक्तियों पर ही नहीं बलकि राष्ट्रों पर भी लागू होती है इसलिए भारत ने बीते वर्षों में सेल्फ सफिजन से के साथ साथ सिल्फ लेस की पहचान को भी शसक्त किया है तिरंगा लेकर हम जहां भी पहुंचते हैं वहां एक आश्वासन मिल जाता है जब भारत की की में आ चुकी है तो हालात ठीक होना शुरू हो जाएंगे और जो सीरिया का उधान बताया कि जो बक्सेक में जो द्वज लगा था बक्सा उल्टा था तो औरेंज का नीचे था केसरिया नीचे तो वहां के नागरिक ने उसको ठीक करकर के और गर्व से कहा कि मैं हिंदुस्तान के प्रति आधर से धन्वात करता हूं तिरंगे की यही भूमेका हम ने कुछ समय पहले यूक्रेण में भी देखी है जब भारतिये नागरिकों के साथ-साथ संकट में फसे अनेक देशों के साथियों के लिए भारत का तिरंगा ढाल ब बन करके उसे एक बहुत बड़ी एक मिसाल कायम की अफगानिस्तान से भी बहुती विप्रित परिस्तितियों में हैं हम अपनों को सरकुषल देख लेकर के वापिस आए हमने ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया है हमने यही कमिट्मेंट कोरोना वैश्विक महामारी में देखा अनि सित्ता भरे उस माहोर में भारत ने एक एक नागरी को स्वदेश लाने का बिड़ा उठाया हमने दूसरे देश के बहुत से लोगों की भी मदद भी यह भारत ही हैं जिसने दुनिया के सैंक्रों जरूरत बंद देशों को जरूरी दावाएं बैक्सिन पहुंचाई इसलिए आज दुनिया भर में भारत के प्रती एक सद्भावना है साथियों आपरेशन दोस्त मानवता के प्रती भारत के समर्पांग और संकट में फसे देशों की मदद के लिए ततकाल खड़े होने के हमारे कमिटमेंट को भी दर्शाता है दुनिया में कहीं भी आपदा हो भारत फर्स्ट रिस्पॉंडर के रुप में तयार मिलता है नेपाल का भूकम्भ हो मालदिव में स्रिलंका में संकर राय हो भारत सबसे पहले मदद के लिए आगया है अब तो भारत के सेनाओं के साथ साथ एंडियारेप पर भी देश के अलावा दूसरे देशों का भरोसा बढ़ता जा रहा है मुझे खुशी है कि बीते वर्षों में एंडियारेप ने देश के लोगों में एक बहुत अच्छी साख बनाई है देश के लोग आपको देखकर ही कहीं पर भी संकट के संबाव न आ हो competitions जैसे ही आपको देखते हैं तो आप पर विश्फास करना सुरू करते हैं आपकी बात मानना सुरू करते हैं संकट की किसी गड़ी में चाहे वो साइकलोन हो बाड हो या फर भुकम जैसे आप दा है जैसे ही एंडिय अरब की वर्दी में आप और आपके साथ ही फिल्ड पर पहुंचते हैं लोगों की उमिद लौट आती हैं विश्वास लौट आता है कि अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी है जब किसी फोर्स में कुसलता के साथ सम्वेदन सिल्टा जूड जाती है उसका एक मानवे चहरा बन जाता है तो इस फोर्स की ताकत कई गुना बढ़ जाती है एंडी आरेपी इसके लिए मैं विशे इस रूप से प्रसांसा करूंगा साथियों आपकी तैयारियां को लेकर देश आस्वस्त हैं लेकिन हमें यहीं नहीं रुकना है हमें आपदा के समय राहत और बचाव के अपने सामर्थ को और अधिक बढ़ाना है हमें दुनिया के सर्वस्रेश्ट राहत और बचाव दल के रूप में अपनी पहचान को ससक्त करना होगा और इसलिए मैं जब आपसे बात कर रहा था तो लगातार पूछ रहा था कि अन्य देशों के लोग जो आए थे उनका वर कल्चर उनका स्टाइल अप फॉंक्शनिंग उनके इक्विप्मेंट क्योंकि ट्रेडिंग जब फिल्ड पर काम में आती है तो शार्प्रेश और बढ़ जाती है इतना बड़ा हाथसा आपके पहुंचने से एक प्रकार से एक संवेदना के नाते जिम्मेवारी के नाते मानोता के नाते हमने कांतों किया लेकिन हम बहुत कुछ सिख करके भी आये हैं बहुत कुछ जान करके भी आये हैं इतनी बड़ी भायानक क्यालेमिटी के बीच में जब काम करते हैं तो दस चीजे हम भी अपजर करते हैं सोते हैं ऐसा नहों ता रोता ये करते तो अच्छा होता वह स्य कर दो इसमtch塔 भी बढाता है मीं तो दस दिवस तुर्कियह के लिए होतों के लिए तो हमारा दाई ति हम Нिभा रहें लेकिन वहाँ जो हमने सेक्ष पाए हैं उसको हमने documentation होना है बारी किसे documentation करना चाहिए और उस मेंसे हम क्या नया सीख सकते हैं अब भी कौन सी ऐसी challenges आती हैं कि जिसके लिए हमें हमारी ताकट और बड़ानी पड़ेएगी हमारी खंता बड़ानी पड़ेगी अब जैसे इस बार हमारी बेटियां गई पहली बार गई और मेरे पास जितनी खबर है कि बेटियों की मौझूदगी ने भी वहां के नारी जगत के अंदर एक और विश्वास प्रदा किया वो खुल करके अपनी सिकाहेते बता पाई अपना दर्द बता पाई अब पहले कभी कोई सोचना नहीं था इतना बड़ा कठीन काम है इन बेटियों को क्यों परिशान करें लेकिन इस बांदे रिड़ा किया गया और हमारी बेटिया में संख्यां हमारी सिम्वित लेके लेकिन वहां पर नाता जोड़ने में हमारा ये इनिसिटिव बहुत काम आय है मैं मांता हूँ कि हमारी अपनी तैयारी जितनी बहतर होगी हम दुनिया की भी उतने ही भेटर तरीके से सेवा कर पाएंगे मुझे भी स्वास है साथियों आप बहुत कुछ करके आएं हैं और बहुत कुछ सीखकर करके भी आये हैं आपने जो किया है उसे देश का मान सम्मान बड़ा है आपने जो सीखा है उसको अगर हम इंस्टिटूशनलाइज करेंगे तो आने वाले भविश्य के लिए हम एक नया विश्वास पैदा करेंगे और मुझे पक्का भरोसा है आपके हरे के पास एक कठा है एक अनुभाव है कुछ नो कुछ कहने को है और मैंने पूस्ता रहता था मुझे खुशी होती थी कि हमारी टोली के लोग सब सलामत रहे तब्यत भी अच्छी रही क्योंकि यह भी चिंता रहती थी कि बहुत ही वेदर टेंपरेचर समस्याएं और बहां कोई वेवस्ता नहीं होती जहां इस प्रकार का हाथसा होता है बहां से संभव ही नहीं होता है किसी के लिए संभव नहीं होता है लेकिन ऐसी स्थिति में भी कठिनाईयों के बीच भी काम करना और आप देश के नाम को रोशन करके आए है और बहुत कुछ सीख करके आए है जो आने वाले दिनों में काम आएगा मैं फिर एक बार रिदय से बहुत बहुत अभी नदन करता हूं मैं जानता हूं आज आज ही आए हो ठक करके आए होगे लेकिन मैं लगाता पिछले दस दिन आपके संपर्क में था जानकारिया लेता रहता था तो मन से मैं आपसे जोड़ा हुआ था मेरा मन कर गया कि घर बुलाओं आपको आपका अभिन्यंदन करूं इतना बढ़िया काम करके आये हैं मैं फिर से एक बार आप सबको सेलिट करता हूं दन्यवाद